नमस्कार दोस्तों, बॉलीवुड भले ही हमारे देश में रहकर काम करता है, लेकिन ये हमेशा से वेस्टर्न कल्चर को मानता आ रहा है। कहते हैं बॉलीवुड की फ़िल्में समाज से इंस्पायर्ड होती हैं, लेकिन बॉलीवुड में काम करने वाले ज़्यादातर कलाकार सामाजिक सोच नहीं रखते हैं और अपनी एक अलग ही दुनिया में रहते हैं। बॉलीवुड में एकता कपूर जैसी फ़िल्म मेकर भारतीय रिश्तों पर जिस तरह की फ़िल्में बनाती है या वेब सीरीज बनाती है, वो दिखाता है कि इनके दिमाग में गंदगी कितने अंदर तक घुसकर बैठी है। एकता कपूर अपनी वेब सीरीज में सौतेले माँ बेटे, सौतेले बाप बेटी, भाई बहन, मामी भांजा, चाची भतीजा और नौकर मालकिन के बीच में खुलेआम शारीरिक संबंधों को दिखाती है। खुद एकता कपूर के बाप जितेंद्र पर जो है अपने टाइम पर अपनी कजिन सिस्टर के साथ में रेप का आरोप लग चुका है। तो इसकी खुद की सोच भी यही है कि सेक्स करने के लिए आदमी और औरत का होना ही काफ़ी है और रिश्तों की कोई भी वैल्यू नहीं होती है। ये ऐसी अकेली नचनिया नहीं है जो इस तरह की सोच रखती है। कुछ समय पहले इमरान हाशमी से जो है किसी पत्रकार ने पूछा था कि क्या आप जो है आलिया भट्ट के साथ में किसिंग सीन दे सकते हैं, क्योंकि उन दिनों इमरान हाशमी किसिंग किंग के नाम से मशहूर था। इस पर इमरान ने कहा कि वह जो है आलिया के साथ में किसिंग सीन तो नहीं दे सकता, लेकिन रोमांटिक पेयर जरूर बन सकता है। यानी वो जो है आलिया के साथ में फिल्म में अफेयर कर सकता है, जबकि दुनिया जानती है कि ये दोनों रिश्ते में भाई बहन लगते हैं। महेश भट्ट और इमरान की माँ जो है सगे भाई बहन है, तो इमरान और आलिया जो है मामा बुआ के बच्चे हैं। यानी गंदगी जो है इतनी है कि ये भाई बहन होकर भी रोमांस कर सकते हैं, भले ही वो पर्दे पर हो। इसी तरह सारा अली खान और रणबीर कपूर भी जो है रिश्ते में मामा भांजी लगते हैं। एक बार सारा अली खान जो है करण जौहर तिरछे आदमी के शो में गई। करण जौहर के दिमाग में दिमाग की जगह गोबर भरा हुआ है, इस बात से आप सब भी जो है सहमत होंगे, और जो सहमत नहीं है वो करण जौहर को डेट पे ले जाए तो उनको भी जो है सच्चाई पता चल जाएगी। खैर, करण जौहर ने सारा अली खान से सवाल किया कि वो जो है रणबीर कपूर और कार्तिक आर्यन में से किसके साथ तो डेट पर जाना चाहेगी और किसके साथ में शादी करना चाहेगी। इस पर सारा अली खान ने जवाब दिया कि वह कार्तिक आर्यन के साथ में जो है डेट पर जाना चाहेगी और रणबीर कपूर के साथ में शादी करना चाहेगी। भले ही सारा और रणबीर कपूर डायरेक्ट रिश्ते में मामा भांजी ना हो, लेकिन सारा के माँ बाप जो है अभी जिंदा है, तो ये रिश्ता जो है कहीं ना कहीं एग्जिस्ट करता है। दरअसल गंदगी इन लोगों के खून में है, ये सिर्फ पैसे, नशाखोरी और अय्याशी को ही अपना जीवन मानते हैं। इन्हें किसी भी रिश्ते से कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, इन्हें सिर्फ और सिर्फ अपनी अय्याशी से मतलब होता है। हम इन बॉलीवुड के कलाकारों को अपना हीरो और अपना आदर्श बना लेते हैं, क्योंकि ये पर्दे पर जो है हीरो का रोल प्ले करते हैं, लेकिन असलियत में ये लोग जो है आदर्श बनाना तो दूर की बात है, देश में रहने लायक नहीं है।
हमें ऐसे लोगों को सोशल मीडिया पर फॉलो करने से पहले हज़ार बार नहीं बल्कि लाख बार सोचना चाहिए। लोग सोचते हैं कि सोशल मीडिया पर फॉलो करने से क्या हो जाएगा, है ना, इसमें तो किसी का कोई लेना देना है नहीं। तो आपको बता दूं कि अपने फॉलोअर्स की संख्या दिखाकर ही ये लोग जो है बड़े-बड़े ब्रांड्स को एंडोर्स करते हैं और बदले में करोड़ों रुपए चार्ज करते हैं। सोशल मीडिया पर पोस्ट डालने मात्र से ये लोग जो है करोड़ों रुपए कमा लेते हैं घर में बैठे हुए। और जब कोई नेटिजन्स इस पर कोई कमेंट करता है या इनको ट्रोल करता है तो उसे जो है कुत्ते की तरह डांट देते हैं। आपका एक फॉलो इनके करोड़ों फॉलोअर्स को बढ़ाने में कहीं ना कहीं योगदान दे रहा है। सिर्फ फिल्मों को बॉयकॉट करने से कुछ नहीं होगा। अगर इन बॉलीवुड या भांडों और नचनियों को बर्बाद करना है या इन्हें सही लाइन पर लेके आना है तो इनके जो एंडोर्स किए हुए प्रोडक्ट हैं उनको बिल्कुल ना खरीदें और ना ही बेवजह इन्हें सोशल मीडिया पर फॉलो करें। इन लोगों को जितना आप अटेंशन देंगे, जितना इन्हें अपना हीरो मानेंगे, ये उतने ही घमंडी और अय्याश बनेंगे। भलाई इसी में है कि अगर हमें बॉलीवुड को सही से सही राह दिखानी है या उनको सही राह पर लेके आना है तो हमें जो है इनको अटेंशन देना बंद करना होगा, इन्हें फॉलो करना बंद करना होगा। हमें बहुत सारी चीज़ें हैं जो सिर्फ बॉयकॉट से पूरी नहीं हो पाएंगी।